Hello guys, welcome back to the video. तो ये वीडियो बिगिनर के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले है, बिकॉज इस वीडियो में हम PAPER TRADE क्या होता है और आप वो PAPER TRADE कैसे कर सकते हो ये डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप इस चैनल को नए हो, इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ गाइज इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और चलिए अभी वीडियो शुरू करते हैं। तो what is paper trading? तो आपने बहुत बार नाम सुना होगा PAPER TRADING करो, अगर आप बिगिनर हो तो पहले PAPER TRADING करो, प्रैक्टिस करो। तो PAPER TRADING बेसिकली क्या होता है? तो paper trading is a trading real market with the real time but with fake money. मतलब आप PAPER TRADING में आप रियल मार्केट को ही ट्रेड करते हो रियल टाइम में, बट जो आपका जो पैसा लगा होता है वो फेक पैसा होता है। मतलब आप एक सॉफ्टवेयर पे या फिर आप खुद पेपर पेन लेके वहाँ पे आप अपनी एंट्री और एग्जिट लिख के आप ट्रेड करते हो, तो इसे हम PAPER TRADING कहते हैं। तो PAPER TRADING में आपका फ़ायदा क्या होगा कि अगर आप बिगिनर हो तो आप अपना जो पैसा है वो लूज़ नहीं करोगे। स्टार्टिंग में आप प्रैक्टिस कर सकते हो, अपनी जो स्ट्रैटेजी है आप PAPER TRADE पे जा पे आप वहाँ पे अप्लाई कर सकते हो और देख सकते हो कैसे चल रही है। और अगर आपको स्ट्रैटेजी में कुछ मॉडिफिकेशंस वगैरह करना है तो आप वो PAPER TRADE पे करके आप ट्रायल एंड एरर आप फाइंड करके आपकी स्ट्रैटेजी आप सुधार सकते हो। But as a beginner paper trading में सबको ही प्रॉफिट होता है, मोस्ट प्रोबेबली प्रॉफिट होता है 99% लोगों को, बिकॉज वहाँ पे आपकी जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ट्रेडिंग में इमोशंस एंड साइकोलॉजी, वो आपकी वो, अ, प्ले नहीं करती, बिकॉज वहाँ पे आपका जो रियल मनी है वो नहीं लगा होता। तो आप लॉजिकल डिसीजन लेते हो या फिर आप फियरलेस डिसीजन लेते हो, तो इसकी वजह से आपको प्रॉफिट दिखते हो या फिर आप लॉस को काटते नहीं, उसके बाद वो प्रॉफिट में चले जाता है। तो आप ऐसे ही PAPER TRADE में आप अच्छा प्रॉफिट बना लेते हो। बट जब आप रियल मार्केट में आते हो, रियल पैसों से आते हो, तब वहाँ पे आपको दिक्कत आती है एंड फिर आप वहाँ पे लॉसेस करते हो। तो PAPER TRADING में प्रॉफिट क्यों होता है? बिकॉज आपको वहाँ पे रियल जो पैसा है वो नहीं लगा होता, आप, आप फेक मनी से ट्रेड कर रहे होते हो, आप लॉजिकल डिसीजन ले सकते हो PAPER TRADING में, आप फियरलेस डिसीजन लेते हो, इसकी वजह से आप प्रॉफिटेबल रहते हो। तो इस वीडियो में हम एंड में देखने वाले कि आप PAPER TRADE कैसे कर सकते हो, आप, अ, सॉफ्टवेयर या फिर आप किस चीज़ से मदद से आप PAPER TRADE कर सकते हो, जो आपको जो एक एक्सपीरियंस है वो एक्चुअल, अ, ट्रेडिंग जैसा आएगा। तो हम एंड में देखेंगे कौन से सॉफ्टवेयर है जिसमें आप PAPER TRADE कर सकते हो। तो PAPER TRADE का सिर्फ एक ही यूज़ है, अगर आप बिगिनर और आपको प्रोसेस समझनी है, बाय कैसे करते हैं, सेल कैसे करते हैं, अपनी एंट्री आने तक वेट कैसे करना है, एंट्री आने के बाद अब अगर आपने स्ट्रेटेजी ने बाय का सिग्नल दिया तो आपको बाय ऑर्डर कैसे प्लेस करनी है, या फिर बाय करने के बाद आपको टेस्टिंग करनी है, कैसे स्ट्रेटेजी करें। तो एक जो मैकेनिकल प्रोसेस है ट्रेडिंग का वो आपको अगर टेस्ट करना है या फिर आपको अगर प्रैक्टिस करना है तो PAPER TRADING काम आता है। बट जो उसके बाद का जो एक्चुअल जो फेज़ होता है ट्रेडर का, मतलब ट्रेडिंग करने के, ट्रेडिंग करने के साथ ही आपको इमोशंस आएगी या फिर आपकी साइकोलॉजी टेस्ट होगी, तो जब आप लॉसेस में होते हो रियल मनी के साथ या फिर आप रियल मनी में आपको प्रॉफिट दिखता है तो आप कैसे डिसीजन लेते हो या फिर आप कैसे रिएक्ट करते हो, वो एक्चुअल ट्रेडिंग से ही आता है, PAPER TRADING से वो नहीं आता। तो PAPER TRADING का सिर्फ एक ही यूज़ है कि मैकेनिकल जो प्रोसेस है, मैकेनिकल जो एग्जीक्यूशन है, जो ट्रेडिंग के लिए जो एग्जीक्यूशन लगती है, बाय ऑर्डर सेल ऑर्डर, ये सीखने के लिए आप PAPER TRADING का यूज़ करो। और वो एक बार आप सीख गए स्टार्टिंग में, उसके बाद थोड़े कम पैसे लाओ बट रियल मनी से ट्रेड करो, बिकॉज वहाँ पे आपको इमोशंस एंड साइकोलॉजी आपकी प्ले होगी एंड फिर आप एक धीरे धीरे ट्रेडर बनेंगे। तो PAPER TRADING में आपको अनलिमिटेड पैसा मिलता है, फेक मनी, तो वहाँ पे आप अनलिमिटेड जो रिस्क है या फिर आप अनलिमिटेड क्वांटिटी लेते हो एंड उसके वजह से आपको प्रॉफिट लॉस बहुत बड़े दिखते हैं, प्रॉफिट बड़े दिखते हो एंड फिर आप खुश होते हो। और आप जब एक्चुअल मनी लाते हैं तब एक्चुअल मनी आपके पास थोड़ा ही होता है एंड PAPER TRADING की वजह से जब आपको बड़े प्रॉफिट दिखे हुए होते हैं तो अब आप एक्चुअल मनी पे भी उतना ही एक्सपेक्ट करते हो या फिर आप उतने ही प्रॉफिट के लिए जाते हो एंड देन सारी चीज़ें ख़राब होती है, वहाँ पे उतना आपका कैपिटल नहीं होता, इसकी वजह से प्रॉफिट भी नहीं आता एंड देन आपको उस प्रॉफिट के लिए कुछ भी आप ट्रेड करने लगते हो, गैम्बलिंग करने लगते हो एंड आपकी पूरी साइकोलॉजी ख़राब होती है। तो PAPER TRADING करने से ये भी नुकसान हो सकता है, तो ये बात ध्यान में रखो। PAPER TRADING करते वक्त आप एक दिमाग में रखो कि मैं एक महीना दो महीने के बाद जब मैं एक्चुअल मनी मार्केट में लाऊंगा, एक्चुअल कैपिटल लाऊंगा, तो वो कैपिटल मेरा कितना होगा। फॉर एग्जांपल अगर मैं टेन थाउजेंड से स्टार्ट करने वाला हूँ तो PAPER TRADING में भी आप टेन थाउजेंड से ही स्टार्ट करें, वहाँ पे भी आप पूरा जो अपना रिस्क रिवॉर्ड है या फिर आप जो रूल्स है वो डिसिप्लिन से फॉलो करें, तभी आप वहाँ पे आपका जो साइकोलॉजी है वो वहाँ पे फिट होगी एंड देन आप रियल मनी से भी ट्रेड करते हो तो वहाँ पे आपको सेम रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। नहीं तो PAPER TRADING में क्या होता है, अगर आप यहाँ पे अनलिमिटेड क्वांटिटी अनलिमिटेड कैपिटल के साथ ट्रेड करते हो तो वहाँ पे आपको बड़े प्रॉफिट दिखते हैं, देन आप एक्चुअल में दस हज़ार लेके मार्केट में आते हो एंड वहाँ पे भी उतना एक्सपेक्ट करते हो, तो ऐसा नहीं होता। तो इसकी वजह से ये बात भी दिमाग में रखो। एंड अभी हम जाते हैं स्क्रीन पे और देखते हैं कि PAPER TRADING करने के लिए आपको कौन से ऐप है या फिर आप डेस्कटॉप पे कैसे PAPER TRADING कर सकते हो। तो गाइस PAPER TRADING करने के लिए आप जो पहला साइट यूज़ कर सकते हो वो है tradingview. आपने नाम सुना होगा tradingview का। तो tradingview यहाँ पे आपको साइट ओपन करने है, उसके बाद ये ऐसा इंटरफेरेंस आता है, यहाँ पे जाना है आपको एंड देन आपको जो नीचे जो पैनल दिख रहा है तो इस पैनल में देखो PAPER TRADING यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा। तो PAPER TRADING पे आपको क्लिक करना है। देन इसके बाद यहाँ पे जो पैनल है ये ओपन होगा, इसमें आप अगर PAPER TRADE लेते हो तो ये इसमें आपको दिखेगा। तो इस अभी देखो मैं आपको एक PAPER TRADE लेके दिखाता हूँ। समझो ये HDFC bank का स्टॉक है एंड HDFC bank को आपको समझो यहाँ पे बाय करना है। आपको अगर टेस्ट करना है तो PAPER TRADE में कैसा वर्क करते हैं, समझो यहाँ पे आपने कुछ स्ट्रेटेजी है, यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ है या फिर कुछ हुआ है, आपको बाय का सिग्नल मिला है तो आपको बाय करना है। तो यहाँ पे मैं राइट क्लिक करता हूँ, यहाँ पे देखो आपको दिख रहा होगा अलग अलग चीज़ें। उसके बाद आपको ट्रेड पे जाना, ट्रेड पे जाने के बाद create new order and then यहाँ पे देखो सेल एंड बाय। तो मुझे बाय करना है तो मैं बाय पे क्लिक करता हूँ and market order, limit order, ये सेम आप जो ब्रोकर में, रियल ब्रोकर में लेते हो वैसे ऑर्डर यहाँ पे होती है। तो यहाँ पे मैं मार्केट ऑर्डर पे समझो एक क्वांटिटी मुझे बाय करनी है तो मैं यहाँ पे बाय करता हूँ। तो बाय करने के बाद देखो गाइज यहाँ पे मैं बड़ा करता हूँ इसे, तो यहाँ पे एक ऑर्डर प्लेस हो चुकी है। H D F C bank long, मतलब बाय किया है मैंने लॉन्ग वन क्वांटिटी एंड यहाँ पे देखो आपको प्रॉफिट लॉस यहाँ पे दिख रहा है। तो ये ऐसा आप पेपर ट्रेड कर सकते हो, यहाँ पे आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो, टेक प्रॉफिट मतलब टारगेट लगा सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आप कर सकते हो। तो जो tradingview है यहाँ पे आप इक्विटी में ट्रेड कर सकते हो, बट यहाँ पे देखो ऑप्शन का जो फीचर है वो नहीं होता। tradingview पे अगर आप ऑप्शन में ट्रेड करना चाहते हो, समझो मैंने निफ्टी का एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है ऑप्शन सर्च किया तो यहाँ पे देखो नहीं आ रहा ऑप्शन, तो ऑप्शन में ट्रेडिंग आप नहीं कर सकते tradingview पे। बाकी आप फ्यूचर या फिर जो इक्विटी है वो आप tradingview पे पेपर ट्रेड कर सकते हो। तो ये tradingview के लिए था। अभी मैं आपको और एक चीज़ दिखाने वाला हूँ जो हमारे मोबाइल पे ऐप हम डाउनलोड कर सकते हैं, उसका नाम है फ्रंट पेज। तो फ्रंट पेज जो ऐप है ये paper TRADING के लिए बहुत ही बेहतरीन ऐप है, बिकॉज वहाँ पे आप ऑप्शन में भी ट्रेडिंग कर सकते हो। तो अगर आपको ऑप्शन में भी प्रैक्टिस करनी है तो फ्रंट पेज ऐप आप मोबाइल में डाउनलोड कर सकते हो प्ले स्टोर से, और वहाँ पे आप पेपर ट्रेड कर सकते हो। तो मैं आपको फ्रंट पेज ऐप दिखाता हूँ कैसा है एंड उसे यूज़ कैसा करना है। तो आपको यहाँ पे मेरी स्क्रीन दिखाई दे रही होगी। तो यहाँ पे देखो मैं ऐप स्टोर पे आया हूँ एंड यहाँ पे फ्रंट पेज सर्च करता हूँ। तो फ्रंट पेज सर्च करने के बाद यहाँ पे देखो फ्रंट पेज आ रहा है, मैंने पहले से डाउनलोड करके रखा है। तो यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ इसे। तो ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इसका इंटरफेरेंस है। तो यहाँ पे देखो आपको होम पे यहाँ पे अलग-अलग जो लोग होते और वो अपना एनालिसिस पोस्ट करते, तो ये आपको फीड में दिखाई देगा। उसके बाद साइड में है माई स्टॉक्स। तो माई स्टॉक्स में आप यहाँ पे वॉच लिस्ट में ऐड कर सकते हो अपने जो मनपसंद स्टॉक है या फिर आपको किस में ट्रेड करना है वो आप ऐड कर सकते हो। यहाँ पे समझो मैं आईसीआईसीआई बैंक को ऐड करना चाहता हूँ तो आईसीआईसीआई बैंक यहाँ पे प्लस के साइन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक जो है वो आ चुकी है। देन उसके बाद है ट्रेड्स। तो, तो ट्रेड्स पे देखो यहाँ पे आपको टेन लैक्स का जो है वो आपको जो फेक मनी दिया गया है। तो यहाँ पे देखो अभी eleven lakh twenty five thousand दिख रहा है, बिकॉज मैंने भी कुछ paper TRADING की थी तो उसमें देखो एक लाख पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट हुआ है। यहाँ पे आपको पास्ट पी एन एल दिख रहा होगा। तो यहाँ पे एक लाख पच्चीस हज़ार का प्रॉफिट ऐड होके यहाँ पे अभी ग्यारह लाख पच्चीस हज़ार है मेरे पास। तो आपको दस लाख फेक मनी दिए जाते हैं। एंड यहाँ पे अगर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे देखो आपको फाइंड एंड इंस्ट्रूमेंट आता है। तो अगर आपको ऑप्शन में ट्रेड करना है तो समझो मैंने एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की कॉल निफ्टी का मैंने सर्च किया, तो यहाँ पे देखो एटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड का कॉल आ गया। इस पर क्लिक करते हो तो देखो एल टी पी चल रहा है वन सिक्सटी सिक्स। तो ये लाइव मार्केट अभी चालू है। लाइव मार्केट पे ये आपको रियल टाइम पे आपको ट्रेड करने के लिए देते हैं। तो यहाँ पे मैंने समझो एक क्वांटिटी लेनी फिफ्टी की लॉट साइज है तो फिफ्टी क्वान्टिटी, फिफ्टी जो क्वांटिटी है मतलब एक लॉट। तो यहाँ पे मैंने फिफ्टी क्वांटिटी सिलेक्ट की। उसके बाद जो प्राइस है, एंट्री प्राइस है, वो मुझे चाहिए मार्केट पे, तो सीधा मैं यहाँ पे बाय करता हूँ एंड इस पर क्लिक करता हूँ। तो ये हो चुका है बाय। तो आपको नीचे देखो ट्रेड दिख रहा होगा पोजीशन में 18,500 का कॉल एंड रियल मार्केट में यहाँ पे ट्रेड चालू है और ये अप डाउन भी हो रहा है। देखो अभी पॉजिटिव पाँच रुपये, ट्वेल्व रुपीज़। तो ये जो है प्रॉफिट, अभी देखो माइनस टेन रुपीज़, ये प्रॉफिट लॉस है, ये फेक मनी का है। तो यहाँ से आप रियल टाइम में ट्रेड ले सकते हो, देख सकते हो कैसा वर्क कर सकते हो, बट ये मनी को आप विड्रॉ वगैरह नहीं कर सकते हो बिकॉज ये फेक मनी है, आपका मनी नहीं होता, ये फेक मनी होता है, ये प्रैक्टिस के लिए होता है। तो देखो बहुत ही अच्छा ऐप है, यहाँ पे आप ऑप्शन ट्रेडिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे अगर मैं क्लिक कर दूँ तो एग्जिट का ऑप्शन है, एग्जिट में मैं मॉडिफाइड टारगेट लगा सकता हूँ, मॉडिफाइड स्टॉप लॉस लगा सकता हूँ, या फिर एग्जिट टाइम, या फिर डायरेक्टली मैं यहाँ से एग्जिट भी कर सकता हूँ ट्रेड को। तो यहाँ पे मैं एग्जिट करता हूँ ट्रेड को, तो देखो यहाँ पे ट्रेड एग्जिट हो गया है। एंड हाँ, तो देखो आपको अगर देखना है आपका ट्रेड पास्ट का भी ट्रेड या फिर इस ट्रेड में कितना प्रॉफिट है, तो आपको पास्ट पेनल इस पर क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ पे आपको जो अपने ट्रेड है वो दिख रहे होंगे। तो देखो अभी हमने ट्रेड लिया था वो एग्जैक्टली ज़ीरो रुपये पे कॉस्ट टू कॉस्ट पे एग्जिट हो गया। तो जो अलग-अलग आप ट्रेड लेते हो यहाँ पे आपकी हिस्ट्री आपको दिखाई देगी। तो आप यहाँ पे ऑप्शन में भी ट्रेड कर सकते हो या फिर इक्विटी में ट्रेड कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छा ऐप है और अच्छा एकदम रियल ट्रेडिंग जैसा दिखता है ऐप में अगर आप ट्रेड लेते हो तो। तो इसके मदद से आप प्रैक्टिस कर सकते हो। अगर आप बिगिनर है तो आप प्रैक्टिस करो, बट एक चीज़ ध्यान में रखो, अगर आप जब रियल मार्केट में आने वाले हो रियल मनी के साथ, तब आप कितने पैसे लेने वाले हो, मतलब अगर आप टेन थाउजेंड ट्वेंटी थाउजेंड लाने वाले हो तो उतना ही पैसा आपके पास जो अपने जो ये पेपर ट्रेडिंग अकाउंट है उसमें अगर उतने की ही रिस्क या फिर उतने पैसे में कितने लॉट आते हैं उतने ही लॉट ट्रेड करो और उस पर कितना रिस्क लेना चाहते हो उतना ही रिस्क लो। मतलब प्रॉपरली आप एक्चुअल मनी के साथ ट्रेड कर रहे हो ऐसे ही करो, तो उसके साथ ही आपकी साइकोलॉजी है वो फिट होगी। एंड देन आप रियल मार्केट में जब रियल पैसे के साथ ट्रेड करने आओगे तब आपको वहाँ पे एडवांटेज मिलेगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट टिप है। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। आप पेपर ट्रेडिंग का जो ऐप है वो आप डाउनलोड करके उस पर प्रैक्टिस कर सकते हो एंड tradingview पे भी आप जाके वहाँ पे प्रैक्टिस कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ ये वीडियो अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए एंड अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.